पाचन तंतर एक ऐसे मशीन की तरह होता है जो कि हमारे पूरे शरीर को कंट्रोल करता है और यही वज़ा है कि पाचन में किसी भी तरह की कोई भी गरबड़ी होने से इसका हमारी आख, हड़ी, तोचा, बाल, दिमाग और पूरे शरीर पे बहुत बुरा असर पड़ता है यहां तक कि अगर पाचन ठीक ना हो तो कोई भी व्यक्ति ना तो अपना वज़न बढ़ा सकता है और ना ही घटा सकता है खाया हुआ खाना बहुत देर से पचना, कबज, गैस, सीने में चलन, ठीक से भूक ना लगना और खाने के बाद भारी पन महसूस होना कमजोर पाचन के निशानी होती है लेकिन सवाल ये उड़ता है कि पाचन खराब होता क्यों है और इसे किस तरीके से ठीक क्या जा सकता है दोस्तों किन-किन गलतियों के वज़े से पाचन में खराबी आती है उसके बारे में हम इस वीडियो के पार्ट वन में पहले ही बात कर चुके हैं जिसकी लिंक आपको इस वीडियो के आखिरी में मिल जाएगी आज की ये वीडियो उसी वीडियो का पार्ट टू है जिसमें हम कुछ खास तरह की खाने के चीज़ों के बारे में जानेंगे जो कि पाचन शक्ती को बढ़ाने में बहुत मदद करता है दोस्तों खाना ठीक से बचने के लिए पेट में तीन चीज़ों का होना बहुत जरूरी होता है जिसमें पहला है एंजाइम यानि पाचकरस दूसरा है प्रोबायोटिक यानि के अच्छे बैक्टिरिया और तीसरा है डाइटरी फाइबर अगर पेट में इन तीनों में से किसी एक की भी कमी होती है तो इससे पाचन में खुद बखुद गरबड़ी पैदा होने लगती है इसलिए वीडियो का आखिर तक देख कर अच्छी तरह समझने की कोशिश करें अगर आप इन तीनों को ठीक से समझ लेते हैं दोस्तो पाचकरस हमारे पेट में खाने को तोड़ने का कम करता है इसलिए खाना जल्दी और असानी से पचने के लिए पेट में पाचकरस की सही मातरा का मौझूद होना भी बहुत सरूरी होता है शायद आपने ध्यान ना दिया हो लेकिन जब भी आप पाचन से जुरी समस्याओं के लिए डॉक्टर के पास जाते हैं तो अक्सर ही डॉक्टर जाइम के नाम से बॉटल में एक दवाई देता है दरसल उस बॉटल में इंजाइम यानि पाचकरस ही दवा के रूप में मौझूद होता है इसलिए खाना जितना ज़ादा चबा कर खाते हैं उतनी ही ज़ादा मौझ की लार भी खाने के साथ पेटी में पहुंचती है और उस लार में मौझूद पाचकरस खाने को असानी से बचाने में मदद करता है इसलिए खाना हमेशा ही अच्छी तरह चबाकर खाना चाहिए आम तोर पे एक लुकमे को कम से कम 30 से 35 बार चबाना एक बहतर तरीका माना जाता है उसके बाद खाना पेट में जानी के बाद हमारा पेट भी पाचकरस प्रोडूस करता है जिसे की खाना को और भी अच्छी तरह तोरना असान हो जाता है लेकिन यहाँ समस्या यह है कि अक्सर ही लोग खाने के तुरंत बाद ही पानी पी लेते हैं और खाने के तुरंत बाद पानी पीने से पेट में पाचकरस की मातरा ठीक से नहीं निकल पाती जिसे की पाचन में गरबड़ी होने लगती है इसलिए पानी हमेशा ही खाना खाने के कम से कम आदे गंटे बाद ही पीना चाहिए ताकि पेट में पाचक रस ठीक से निकल सके लेकिन इतना ही काफी नहीं होता पाचन शक्ती को बढ़ाने के लिए कुछ खाने की चीज़ों के जरीए भी पाचक रस की कमी को पूरा करना बहुत जरूरी होता है और इसके लिए खाना खाते वक्त एक मिनट पहले एक बटन के अकार के कच्चे अधरक को चबा चबा कर खाना चाहिए और ऐसा इसलिए क्योंके कच्चा अधरक पेट में चानी के बाद पाचक रस की मातरा को बढ़ा देता है जिससे खाना पचनी की प्रक्रिया भी तेज हो जाती है इसके अलावा लगबग हर कच्चे खाने में पाचक रस मौजूद होता है लेकिन यहां भी समस्या यह है कि जैसे ही खाना को पकाते हैं तो उस खाने में मौझूद पाचक रस गर्मी के संपर कमयाने से पूरी तरह से खत्म हो जाता है इसलिए पाचक रसकी कमी को पूरा करने के लिए जो चीजे कच्चा खाने लाइक होती है उसे कच्चा ही अपने खाने में शामिल करना चाहिए और इसके लिए किसी भी फल का इस्तमाल क्या जा सकता है या फिर खीरा गाजर और चुकंदर यासी चीजों को सलाद के रूप में भी अपने खाने में शामिल किया जा सकता है क्योंकि इन सभी चीजों में पाचक रसकी अच्छी कासी मातरा मुझूद होती है पाचन शक्ति को बढ़ाने के लिए जो दूसरी चीज़े जरूरी होती है वह है पेटे में सही मातरा में अच्छे बैक्टिरिया का होना दोस्तों आप में से कुछ लोग यही सोच रहे होंगे कि बैक्टिरिया तो शरीर को नुक्सान पहुंचाता है तो भाला यह पाचन शक्ति को बढ़ाने में कैसे मदद करता है दोस्तों यहां इस बात का समंदर जरूरी है कि हमारे शरीर में दो तरह के बैक्टिरिया होते हैं एक है बुरा बैक्टिरिया और दूसरा है अच्छा बैक्टिरिया बुरा बैक्टिरिया हमारे शरीर में बीमारिया पैदा करता है जबकि जो अच्छे बैक्टिरिया होते हैं वो खाना को पचाने में मदद करने के साथ साथ शरीर में और कई दूसरे कामों को पूरा करने में भी बहुत ही एहम रोल पिले करता है बलकि अच्छे बैक्टरिया की शरीर में कमी होने से पाचन में गरबड़ी होने के साथ साथ शरीर कई सारी बीमारियों का शिकार हो सकता है दोस्तों जो लोग जादा तर बाहर के खाने और जादा तेल या चैनी सबनी चीज़ों का इस्तवाल करते हैं उनके शरीर में अकसर ही बुरे बैक्टरिय के मातरा बढ़ जाती है और अच्छे बैक्टरिया कम होने लगते हैं जसे की पाचन तो खराब होता ही है साथ ही कई सारी दूसरी समस्याएं भी शुरू होने लगती हैं इसलिए अगर आप भी बाहर के खाने तेल या चीनी सबनी चीजे और पैकेट में मिलने वाली चीजों का इस्तमाल करते हैं जिसमें एक है दही और दूसरा है आपल साइडर विनेगर यानी के सेब का सिर का इन दोनों चीजों में अच्छे बैक्टरिया बहुत ही अधीक मातरे मौझूद होते हैं जो कि पाचन शक्तिक बढ़ाने में बहुत ही मदद करता हैं अगर आप दही का इस्तमाल करना चाहते हैं तो थोड़े से दही में एक चुटकी जीरा पौडर मिला कर सुबह के नाश्ते या फिर दो पहर के खाने के साथ इस्तमाल किया जा सकता है और अगर आप आपल साइडर विनेगर का इस्तमाल करना चाहते हैं साथ ही company चाहे कोई भी हो लेकिन आपको ऐसा apple cider vinegar खरीदना चाहिए जिसे filter नहीं किया गया हो और इस तरह के apple cider vinegar की bottle को हिलाने से उसमें कुछ टुकड़े तेरते हुए नजर आते हैं इस तरह का apple cider vinegar आप online भी खरीद सकते हैं जिसकी link आपको वीडियो के description में मिल जाएगी पाचन शक्ति को बढ़ाने के लिए जो दीसरी चीज़े जरूरी होती है वो है dietary fiber दोस्तो अगर आपके खाने में fiber ना हो तो आपको कब्स होना और खाने के बाद पेट में gas बनना पकी बात है और ऐसा इसलिए क्योंकि वो खाने में मौझूद fiber ही होता है जो कि सभी पोशक तत्वो को control करता है और ये आतों में जमें waste पदार्थ को शरीर से बाहर निकालने का भी काम करता है इसलिए हर किसी के लिए ये समझना जरूरी है कि किस खाने में fiber होता है और किस खाने में नहीं होता दोस्तो किसी भी खाने में जो ratio होते हैं उसे ही fiber का जाता है जो कि खाने को पचाने और आतों मिचा में वेस्ट पदार्थ को नीचे की तरफ धकेलने का काम करता हैं जिसे की कब्स की समस्या हमेशा ही दूर रहती है लेकिन समझने वाली बात ये है कि बाहर जो चीजे खाने की रूप में मिलती है उसमें तो वैसे भी फाइबर बिल्कुल भी नहीं होता लेकिन जो खाने घर में पकाये जाते हैं उनमें से भी कुछ खाने में फाइबर नहीं पाया जाता जैसे कि सफेज चावल, महीन आटे से बनी रोटी, मैदे से बनी चीजे, गोस्त, मचली, अंडा और सभी तरह के नौनवेज में फाइबर बिल्कुल भी नहीं पाया जाता यही वजा है कि जब आप रोटी या चावल के साथ किसी भी नौनवेज का इस्तमाल करते हैं तो अगली सुबह आपको कब्स की समस्या का सामना करना पड़ता है क्योंकि जो खाना आपने खाया था उसमें फाइबर था ही नहीं लेकिन इसका मतलब यह बिल्कुल भी नहीं है कि आप रोटी चावल या गोश्त मचली नहीं खा सकते बलकि जब भी आप इन चीज़ों को खाते हैं दोस्तो दो तरीके हैं जिससे की फाइबर की कमी को पूरा किया जा सकता है पहला है खाने की चीज़ों के जरिए और दूसरा है फाइबर सप्लिमेंट के जरिए खाने की चीज़ों में फल, सभी तरह की सबजी और होल गरीन फूड में फाइबर मौजूद होता है खासकर सेब, अमरूद, भिंडी, गाजर, ब्रोकली, गोबी, टमाटर, छिलके वाली दाल, ब्राउन राइस, मटर और पालक जैसी सब्जियों में फाइबर की अच्छी खासी मातरा मुझूद होती है इसलिए बहतर है कि सुभा की शुरुआत आप किसी फल से करें और उसके बाद आप जब भी खाना खाते हैं तो आपको अपने खाने में रोटी और चावल की मातरा कम और सबजी की मातरा जादा रखनी चाहिए जिसमें आप सबजी पकी हुई भी इस्तमाल कर सकते हैं और खीरे गाजर और चुकंदर जैसी सबजीों को सलाद के रूप में भी खाने में शामिल किया जा सकता है यहां तक कि अगर आप रोटी या चावल के साथ सिर्फ नौन वेच का इस्तमाल करते हैं तो अब से आपको अपनी ये आदत भी बदल लेनी चाहिए और साथ में कोई एक सबजी और सलाद को भी शामिल सरूर करना चाहिए ताकि आपको कब्स और गैस की समस्या ना हो इसलिए जब भी आपको लगे कि जितनी सबजी आपको खाना चाहिए उतनी आप नहीं खा रहे हैं तो ऐसे में फाइबर सप्लिमेंट का भी इस्तमाल किया जा सकता है और इसके लिए इसबगोल की भूशी का इस्तमाल करना एक बहुती बहतर आप्शन हो सकता है क्योंकि इसबगोल एक फाइबर सप्लिमेंट होता है जो कि सबजी कम खाने के वैजचे से जो फाइबर की कमी होती है उसे कुछ हद तक यह पूरा कर देता है इसे इस्तमाल करने का तरीका ये है कि एक छोटा चमची सब गोल की भूसी एक गलास पानी में डाल कर 5-10 मिनट के लिए छोड़ दें और जब ये पूरी तरह फूल जाए तो उसे किसी भी वक्त के खाने के 10-15 मिनट बाद इस्तमाल किया जा सकता है लेकिन खास कर रात के खाने के बाद आपको इसका इस्तमाल जरूर करना चाहिए ताकि आपको कब्स की समस्या ना हो लेकिन यहां इस बात का भी ख्याल लकना जरूरी है कि इस सब गोल की भूसी आपको हमेशा ही बिना फ्लेवर वाला ही इस्तमाल करना चाहिए क्योंकि वही प्यूर होता है और उसी से फाइदे भी मिलते हैं और यहां एक बात का और ख्याल लगें कि सबजी को छोर कर आपको पूरी तरह से इसब गोल पे ही डिपेंडर नहीं होना चाहिए क्योंकि इसब गोल से सिर्फ शरीर को फाइबर मिलता है दोस्तो इसके इलावा दिन भर में की जाने वाले कुछ ऐसी गलतिया भी होती है जिसकी वज़े से खान पान ठीक होने के बावजुद लगातार पाचन से जुरी समस्या होती ही रहती है और उसके बारे में मैंने इस वीडियो के पार्ट वन में डिटेल में समझाया है कि कौन-कौन से गलती होती है जिसकी वज़े से पाचन में गरबड़ी होने लगती है उस वीडियो को उपर आ रहे है आई बटन पे क्लिक करके आप देख सकते हैं तो बस आज के लिए इतना ही अगर वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक और शेयर करने के साथ-साथ इसी तरह की अगली वीडियो का नोटिफिकेशन पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना भी ना भूलें और तब तक के लिए अपना खयाल लखें अलाह पीज़